मेरे पास एक बहुत इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। Blood pressure कम करने की एक home remedy है जिस पे मैं इस वीडियो में बात करूंगा। अब इसमें जो इंटरेस्टिंग बात है वो ये कि पचानवे परसेंट लोगों में जो high blood pressure है इसे प्राइमरी hypertension कहते हैं या इडियोपैथिक hypertension, मतलब इसकी वजह मालूम नहीं है। इडियोपैथिक का ये लफ्ज़ मेडिकल टर्मिनोलॉजी में कहीं भी इस्तेमाल होता है तो इसका मतलब है अननोन कॉज। अभी तक ये पता नहीं चला है कि ये किस वजह से हो रहा है और यही बात हैरान करती है। इतनी रिसर्च के बाद भी पचानवे परसेंट high blood pressure के केसेस इडियोपैथिक हैं कि जी वजह तो नहीं पता है लेकिन हाँ इसका इलाज हम कर देंगे, ये दवाइयां इन्हें बस आपने खाते रहना, blood pressure नॉर्मल रहेगा। एनीवे, जो इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ शेयर करूंगा मैं समझता हूं कि ये सही रूट कॉज है। बहुत आसान है इसे समझना और मैं एक बेहतरीन टेक्निक शेयर करूंगा आपके साथ जिससे high blood pressure को आप कुछ ही मिनट्स में नॉर्मल कर सकते हैं और ये बहुत सस्ता तरीका, या हो सकता है कि आपका एक रुपया भी ना लगे। पहले मैं आपके साथ ये इन्फॉर्मेशन शेयर कर दूं कि blood pressure हाई या लो होता क्यों है। Blood pressure खून का वो प्रेशर है जो ये खून की नालियों की दीवारों से टकराने पर पैदा करता है। इस प्रेशर के कम होने या बढ़ने की कई वजूहात हैं जिसमें ब्लड विस्कोसिटी आ जाती है। खून गाढ़ा है तो blood pressure ज्यादा होगा क्योंकि दिल को ज्यादा जोर लगाना पड़ेगा इसे पंप करके खून की नालियों के जरिए पूरे जिस्म में ले जाने के लिए, तो प्रेशर बढ़ेगा, हार्ट आउटपुट चेंज होगा। खून की नालियां अगर अपनी असली हालत में मौजूद नहीं है, इनमें लचक नहीं है, सख्त हो चुकी हैं बुरे लाइफस्टाइल की वजह से, ट्रांस फैट्स की वजह से, फिजिकली एक्टिव ना होने की वजह से, स्मोकिंग एक और बड़ी वजह, तो इन नालियों में से गुजरने वाला खून प्रेशर से गुजरेगा। फिर ब्लड वॉल्यूम एक फैक्टर है, ब्लड वॉल्यूम अगर ज्यादा है तो blood pressure ज्यादा होगा, ब्लड वॉल्यूम अगर कम है, जिस्म में पानी की कमी है या किसी वजह से ब्लड लॉस हुआ तो blood pressure कम होगा। इस सारे फंक्शन को दिमाग में मौजूद कार्डियोवैस्कुलर कंट्रोल सेंटर कंट्रोल कर रहा होता है। खून की नालियों में कुछ रिसेप्टर्स, कुछ सेंसर्स मौजूद होते हैं जिन्हें बैरो रिसेप्टर्स कहते हैं। अगर जिस्म में ये तब्दीलियां हो रही होती हैं तो ये सेंसर्स दिमाग तक ये सिग्नल्स लेके जाते हैं। Blood pressure कम या ज्यादा हो रहा होता है तो दिमाग का ये कार्डियोवैस्कुलर सेंटर जान बचाने के लिए बॉडी को डिफेंसिव मोड में भेज देता है। दिमाग को ये सिग्नल मिलता है कि प्रेशर कम हो रहा है, दिमाग हार्ट को ये सिग्नल देता है, ये अपना काम तेज कर देता है, ज्यादा तेजी से ब्लड को पंप करता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, खून की नालियां तंग होने लगती हैं ताकि blood pressure बढ़ाया जाए, या फैल जाती हैं अगर blood pressure ज्यादा। ये बैरो रिसेप्टर्स जिस्म के ऑटोनॉमिक नर्वस सिस्टम का हिस्सा है जिसमें सिंपैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक आ जाते हैं। एक सिस्टोलिक प्रेशर है, ये प्रेशर दिल के सुकड़ने पे पैदा होता है, और डायस्टोलिक है जो हार्ट मसल्स के फैलने या रिलैक्स होने पे पैदा होता है। सिस्टोलिक आइडियली एक सौ बीस होना चाहिए और डायस्टोलिक अस्सी नॉर्मली जब बॉडी रेस्टिंग स्टेट में हो, चल फिर ना रहे हो, कोई काम ना कर रहे हो। अब ये एवरेज नंबर्स हैं, चेंज होते रहते हैं इन वजूहात की वजह से जिनका पहले जिक्र हुआ। ये high blood pressure तब बनता है जब ये नंबर्स एक सौ चालीस और नब्बे को क्रॉस करते हैं, जब बॉडी में इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस होता है, sodium बढ़ता है, potassium कम होता है, तो बॉडी पानी को होल्ड करती है जिससे ब्लड वॉल्यूम बढ़ता है। वॉल्यूम बढ़ने से प्रेशर बढ़ता है जिससे बैरो रिसेप्टर्स एक्टिवेट होते हैं, जो वजह बताई जाती है बहुत से लोगों को और जो कॉमन प्रैक्टिस है वो ये कि sodium बढ़ गया तो आप नमक को कम कर दें, जिससे वक्ती तौर पे प्रेशर कम हो जाता है, लेकिन फिर sodium की कमी हो जाती है। बार बार की एक्टिवेशन और ओवरलोड इन बैरो रिसेप्टर्स पे वजह बनता है इनके डिसफंक्शन की, जिससे फिर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट हो जाता है और जब ये एक्टिव होता है तो blood pressure फिर से बढ़ जाता है। तो नमक कम खाने से blood pressure का ये मसला वक्त के गुजरने के साथ मजीद बिगड़ता है, कभी प्रेशर बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है। इसके बरक्स अगर आप इसका ऑपोजिट मिनरल potassium intake को बढ़ा दें तो इससे इस मसले को बहुत हद तक कंट्रोल कर लेंगे। इसके साथ साथ मुनासिब मिकदार में sodium भी लें। लेकिन जो पॉइंट है वो ये है कि बॉडी में potassium की जरूरत ज्यादा, डेली इंटेक 4700 mg के पास होनी चाहिए और बहुत कम लोग डेली इंटेक को पूरा कर पाते हैं। डाइट से potassium लेने की बात करें तो ये सैलेड का एक बड़ा बोल बनता है, तब ये डेली इंटेक पूरी होती है। नेक्स्ट पॉइंट है vitamin D. Vitamin D autonomic nervous system के फंक्शंस को रिस्टोर करता है, इन फंक्शंस को बेहतर करता है। और बहुत से लोग जो प्राइमरी hypertension का शिकार हैं, अननोन कॉज जिसका अभी जिक्र हुआ, इनमें ये मसला या तो potassium की कमी की वजह से हो रहा है या Vitamin D की कमी। तो Vitamin D अगर आप लेना शुरू कर दें तो ये मसला यहीं पर रुक जाएगा। और एक और पॉइंट है sodium के बारे में, अगर किसी में sodium की कमी है तो इससे ना सिर्फ सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में स्पाइक आता है, बल्कि स्पाइक की वजह से पैरासिम्पैथेटिक वीक होता चला जाता है। फाइट एंड फ्लाइट मोड में हर वक्त इंसान रहने लगता है, जैसे रोजमर्रा के मामलात खराब होते हैं। तो high blood pressure को फिक्स करना चाह रहे हैं तो सिर्फ sodium को कम करना सही फैसला नहीं है। और ये बातें मैं खुद से नहीं बना रहा हूँ, इस रिसर्च का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे भी डाल दूंगा, वक्त मिले तो आप खुद भी जरूर पढ़ें। अब इस पजल में जो नेक्स्ट पीस है वो ज्यादा इंटरेस्टिंग है, वो ये कि इंसुलिन इन बैरो रिसेप्टर्स की प्राइमरी रेगुलेटर, मतलब इंसुलिन इन रिसेप्टर्स को एक्टिवेट करती है। इसीलिए वेस्ट में कुछ थेरेपीज में blood pressure को कम करने के लिए इंसुलिन दी जाती है, लेकिन एक स्टेज आती है जब बॉडी insulin resistant हो जाती है, बॉडी के सेल्स और ये बैरो रिसेप्टर्स इंसुलिन को रिस्पॉन्ड करना बंद कर देते हैं, जो फिर वजह बनता है इनके डिसफंक्शन की। मतलब अचानक से इंसुलिन स्पाइक हो रहा है, बैरो रिसेप्टर्स एक्टिवेट हो रहे हैं, जिसकी वजह से blood pressure कम या ज्यादा हो रहा है, और फिर एक स्टेज आती है जिसमें ये अमल होना बंद हो जाता है। तो मेरा ख्याल है कि आप रिलेट कर पाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि मेजोरिटी पॉपुलेशन insulin resistant हो चुकी है, लेकिन इसका जिक्र नहीं किया जाता, क्योंकि ये बात अगर प्रमोट की जाए तो लोग शायद शुगर और कार्बोहाइड्रेट्स खाना बंद कर देंगे, low-carb diet लेंगे, तली हुई चीजों से दूर रहेंगे, और शुगर इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा पैसे हैं, तो ये लोग कभी भी ऐसा नहीं चाहेंगे। ये कार्ब्स और शुगर बॉडी में potassium की कमी भी करते हैं, इसके साथ साथ बैरो रिसेप्टर्स के डिसफंक्शन की वजह बनते हैं। ये डाटा भी इस वीडियो के नीचे मौजूद है। अपनी potassium intake को बढ़ाएं, ज्यादा सब्जियां खाएं, डाइट को लो कार्ब रखें, Vitamin D जरूर लें या ज्यादा धूप में निकलें, यहीं पे ये मसला रुक जाएगा। अब इसमें एक और ब्रीदिंग टेक्निक है जिससे बढ़ा हुआ blood pressure नॉर्मल होता है, आप ये जरूर ट्राई करें, बहुत अच्छा काम करती है। इसमें आप सिर्फ अपने ब्रीदिंग स्टाइल को चेंज करते हैं, इसे पेस्ड ब्रीदिंग कहते हैं। सिंपल है, इसमें एक मिनट में छह बार सांस लिया जाता है। ब्रीदिंग को स्लो डाउन करके सिक्स ब्रेथ्स पर मिनट तक लेके आते हैं। मैं अभी करके भी दिखाता हूं। और रिसर्च के मुताबिक पेस्ड ब्रीदिंग बैरो रिसेप्टर्स के साथ कुछ इस तरह सिंक्रोनाइज्ड है कि इससे blood pressure डाउन होता है, खून में ऑक्सीजन की मिकदार बढ़ती है, ऑक्सीजन सैचुरेशन बढ़ती है। खासतौर पर उन लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव है जो कार्डियक हार्ट फेलियर का शिकार, दिल काम नहीं कर रहा, एक्सरसाइज नहीं कर पाते, तो आप इस ब्रीदिंग टेक्निक से शुरू कर सकते हैं। इससे ओवरऑल एंड्योरेंस बढ़ती है, बॉडी की बर्दाश्त बढ़ती है और सबसे बढ़ के ये सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को काम डाउन करती है, नर्व्स को रिलैक्स करती है, जो फाइट और फ्लाइट मोड है उससे बॉडी को बाहर लाती है।
आप ये नोट करेंगे कि जो शुगर के मरीज हैं, डायबिटिक हैं या वजन बढ़ा हुआ है, ओवरवेट है, तो सांस फूला हुआ रहता है, सांस लेने का अमल बहुत तेजी से हो रहा होता है और इनके लिए ये एक मुश्किल टास्क है अपनी सांस को कंट्रोल करना। एक मिनट में सिक्स ब्रीदिंग साइकिल्स पे खुद को लिमिट करना, ये मुश्किल से कर पाते हैं। और इसे जब आप रेस्टिंग स्टेट में सोफे पे बैठे या गाड़ी में बैठे, कहीं रुके तो आप ये प्रैक्टिस कर सकते हैं। करना इस तरह है कि इसमें आपने सिर्फ अपर बॉडी को इन्वॉल्व करना है, सीने से सांस लेना, पेट से गहरा सांस नहीं लेना और नाक से स्लोली स्लोली आप सांस अंदर लेके जाएंगे। पाँच सेकंड का इनहेल होगा और पाँच सेकंड में ये सांस बाहर निकालना। इस तरह दस सेकंड में एक ब्रीदिंग साइकिल कंप्लीट होगा और साठ सेकंड में छह साइकिल्स। इससे blood pressure नॉर्मल रहेगा। दिन में कभी भी आप करना चाहें कर सकते हैं। इससे पल्स रेट नीचे आएगा और आप बहुत पुरसकून महसूस करेंगे। अगर मेरी इन वीडियो से आपको फायदा हो रहा है तो इसे दूसरों के साथ भी शेयर करें। यूट्यूब गाइडलाइंस के मुताबिक जिस वीडियो को लाइक और शेयर किया जाता है, यूट्यूब खुद भी इसे प्रमोट करता है, ज्यादा लोगों को रिकमेंड करता है। अपना ख्याल रखिए। इस वीडियो तक के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।